नमस्कार, सूचना और प्रसारण मंत्रालय की ओर से आयोजित इस Talkathon में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अजय मिश्र। इस सीरीज में आज हम पहली बार बात करने वाले हैं देश के मुख्य आर्थिक सलाहकार K.V. Subramanian जी से। और जिस तरह से आपने देखा कि जो आर्थिक सर्वेक्षण है, जो बजट है, वो देश की आर्थिक नीतियों का आईना होता है और देश के आर्थिक व्यवस्था का, अर्थव्यवस्था का जो पैटर्न है या फिर जो दिशा और दशा है वो तय करता है। कोरोना पैंडेमिक की छाया से बाहर निकलती हुई जो भारत की अर्थव्यवस्था है उसको फिर से कैसे दुनिया के सबसे तेज़ रफ्तार अर्थव्यवस्था बनाया जाए, वही एक सबसे बड़ी चुनौती इस वक्त देश के सामने है। राज्यसभा में बजट पर चर्चा का जवाब देते हुए अब से थोड़ी देर पहले वित्त मंत्री ने देश को यह बताया कि ये जो बजट है वो आत्मनिर्भर भारत का बजट है। कैसे जो दो तिहाई जनता जो कि युवा है वो देश के विकास में हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए अपनी बाट जो हो रही है, इसका उन्होंने जिक्र किया। तो कैसे इकोनॉमिक ग्रोथ को सस्टेन किया जाए, कैसे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को इम्प्रूव किया जाए, कैसे उद्यमिता को और स्वरोजगार को बढ़ावा दिया जाए, चर्चा आज इसी पर करेंगे। और AskCEA ये हैशटैग रखा गया है इस लाइव Talkathon का। और आप इस वक्त I&B ministry के सोशल मीडिया हैंडल्स जो कि यूट्यूब, Facebook और Twitter पर बिल्कुल लाइव देख सकते हैं। और अगर आपको इस कार्यक्रम का हिस्सा बनना है, इस लाइव Talkathon का हिस्सा बनना है, तो आप आस्क, AskCEA ये हैशटैग का इस्तेमाल कीजिए और आप आसानी से इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद सर वक्त निकालने के लिए। ये पहला Talkathon है जो हम आपके साथ कर रहे हैं। सबसे पहले तो देश और विदेश से ये आर्थिक सर्वेक्षण और बजट पे जो प्रतिक्रियाएं मिल रही हैं उनमें उन बड़ा फीडबैक अगर हम आपके जरिए समझना चाहें तो वो क्या है?
अजय जी, यदि आप देखें तो इस बजट का जो फीडबैक रहा है काफ़ी पॉजिटिव रहा है। लोगों ने ये साफ-साफ देखा है कि ये बजट जो रिकवरी चल रही है, वी शेप्ड रिकवरी, उसको तो बढ़ावा देता ही है आगे साल में, आगे वित्त वर्ष में। लेकिन चूँ, ये, चूँकि ये बजट दशक का पहला बजट था, तो जिस तरह ये बुनियादी ढांचा बनाता है इस सारे दशक में एक विकास दर जो है उसकी, उसमें अच्छा, अच्छा विकास दर हो, उसके लिए भी बुनियादी ढांचा बनाता है। ये भी काफ़ी इन्वेस्टर्स ने देखा है। हम एक्चुअली पिछले कुछ दिनों में काफ़ी इन्वेस्टर्स से बात कर रहे हैं और उनसे जो फीडबैक आई है बहुत पॉजिटिव आई है। इसी तरह एक और मुद्दा जो इन्वेस्टर्स जो काफ़ी अप्रिशिएट कर रहे हैं वो है कि कितनी शुद्धता ते, शुद्धता से और, और ऑनेस्टी से हमने सारा, सारे जो आंकड़े हैं और क्रेडिबिलिटी के साथ दिया है। तो इसको और कई, कई इन्वेस्टर्स कह रहे हैं कि पिछले जितने भी बजट वो देख रहे हैं इसमें ऐसा कभी हुआ नहीं है। और मेरे अनुसार मैं भी करीब तीस साल से अभी बजट को एक्चुअली फॉलो करता हूँ, स्टूडेंट्स जब था उससे तब से, तो मैंने इस तरह के जो, की जो ऑनेस्टी है, जो ईमानदारी है और क्रेडिबल एस्टिमेट्स वो मैंने देखी नहीं है। और इसके अलावा जो मुख्यतः जो मुख्य बिंदु हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेंडिंग, कैपिटल एक्सपेंडिचर की स्पेंडिंग जो है, और हेल्थ केयर की जो स्पेंडिंग है, financial sector financial sector reforms जो हमने किए हैं, इन सबको इन सब का काफ़ी अच्छा फीडबैक आया है। हम लोग इंडस्ट्री एसोसिएशन से भी बात कर रहे थे कुछ दिनों में, तो सबका इन जनरल काफ़ी अच्छा पॉजिटिव फीडबैक रहा है, जो कि हम लोगों के लिए बहुत ही एक एक आनंददायक विषय रहा है।
सुब्रमण्यम साहब, एक पहला सवाल हमारे साथ बहुत सारे जो दर्शक हैं वो जुड़ रहे हैं और Twitter पर पहला सवाल जो हैशटैग AskCEA इसका इस्तेमाल करते हुए मोहित शेखावत जी का है, What would be the projection of growth rate for 2021? मुझे लगता है ये इन जनरल सभी लोग समझना चाह रहे होंगे, आपने एस्टिमेट ज़रूर दिए हैं, लेकिन थोड़ा सा अगर आप एक्सप्लेन करना चाहें इस पर।
Mohit ji, first thing that I would like to say is possibly you mean the coming year, which which is labeled 21-22, um, uh, 2021 um, and, and 21-22. 2021 is the year that ends in March, mm. and uh, the projection that has been put up by MoSPI for, you know, as part of the estimates is 7.7% decline for this year. Uh, but for the coming year, which will end in March uh, 2022, 2022, the growth projection that the economic survey has made is 11% increase in real terms. Hmm. Um, and uh, the budget has taken a, a, a more conservative, and this is related to what I was saying earlier also, um, 10.5%. Uh, IMF, for instance, is actually projected a little higher than even the economic survey at mm. 11.5%. Mm. This is all on real terms. So, in, in other words, does not take into account the impact of inflation. Mm. So if we include about, let's say, 4% inflation on, uh, you know, a lower, lower range, then 15.5% is what, uh, you know, can be expected in nominal terms for the coming year. Hmm. Um, and this year, I think, might be around uh, minus 1 to 2%, depending on what the inflation actually might be for end year ending March of, uh, of, of this year.
तो इन्फ्लेशन पे लेकर के अगर मैं आपका व्यू जानना चाहूँ, ये जो एक्सपेंशनरी बजट हमने इस बार देखा है, कैपिटल एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा बढ़ाया गया, हेल्थ केयर पे बहुत ज़्यादा खर्च हमें देखने को मिला है, इन जनरल इन्फ्लेशन सिनेरियो पर आपके हिसाब से क्या असर पड़ सकता है?
ये, ये बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा है और इसमें मैं एक कॉन्ट्रास्ट देना चाहूँगा जो यदि आप उन्नीस सौ नब्बे के दशक से देखें तो भारत में तीन क्राइसिस आए हैं। एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस उन्नीस सौ अट्ठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे में, ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस जो 2008-2009 में, और अभी एक कोरोना वाला क्राइसिस।
जी जी।
और इसमें यदि हम ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद जो रिस्पांस था और जो एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद जो रिस्पांस था, इसमें अंतर देखें तो बहुत अंतर है। एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद कैपिटल एक्सपेंडिचर काफ़ी बढ़ाया गया, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में उतना बढ़ा बढ़ोतरी नहीं हुई। इसके मुकाबले ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस में सिर्फ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर बढ़ाई गई और कैपिटल एक्सपेंडिचर घटाई गई और और रिफॉर्म्स कुछ भी नहीं हुए थे ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद, जबकि एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद काफ़ी रिफॉर्म्स हुए थे, आपके डिसइन्वेस्टमेंट हुए, टेलीकॉम पॉलिसी तब हम्म, हम्म, हम्म।
अच्छा। ओहो।
उसमें काफ़ी चेंजेस लाई गई जिसके कारण टेलीकॉम रेवोल्यूशन हुई और स्मॉल स्केल रिजर्वेशन रिजर्वेशन से वो हटाए गए। तो इसके चलते क्योंकि कैपिटल स्पेंडिंग हुई और आपकी रिफॉर्म्स ऑफ रिफॉर्म्स भी हुए एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद, तो सप्लाई भी बढ़ा और डिमांड भी बढ़ा, जबकि ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद सिर्फ डिमांड बढ़ा और सप्लाई वैसे का वैसे रह गया।
बड़ा, हम्म, ओके, हम्म, और इसलिए इन्फ्लेशनरी रहा।
तो इसीलिए आपका इन्फ्लेशन जो है करीब चौदह प्रतिशत पहुंचा और कई सालों तक आपकी डबल डिजिट्स में रही।
ओ,
इसके मुकाबले आप देखें तो एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद इन्फ्लेशन नहीं थी, ग्रोथ रेट आठ प्रतिशत का दर जो है कई सालों तक आया, और ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद आपका सिर्फ एक दो साल आया, फिर मैक्रो क्राइसिस हुई।
कई सालों तक रहे, हम्म,
मैक्रो क्राइसिस भी उस पॉलिसी के कारण ही आया था, क्योंकि जब आप डिमांड बढ़ाते हो लेकिन सप्लाई नहीं बढ़ाते हो तो इंपोर्ट्स बढ़ते हैं, जिससे कि आपका करंट अकाउंट डेफिसिट काफी खराब हुआ, फिस्कल डेफिसिट खराब हुआ जिसमें किंतु एसेट्स नहीं बने और इन्फ्लेशन भी आया।
नहीं बढ़ा तो आप हम्म,
तो ट्रिपल प्रॉब्लम्स के कारण जो 2013 में जो टेपर टैंट्रम था ये सिर्फ और सिर्फ पॉलिसी के कारण आया था। इसके मुकाबले एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस में इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं थी। और इस बार जो हमने किया है कोविड क्राइसिस में, वही जो अच्छी तरह जो सक्सेसफुल फॉर्मूला था उसको हमने दोहराया है, लेकिन एक अलग स्केल पर, अलग स्तर पर, क्योंकि जिस तरह के रिफॉर्म्स किए हैं हमने इवन एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद जो रिफॉर्म्स उसके मुकाबले काफी अधिक है और आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर भी ढाई प्रतिशत जीडीपी के अनुपात में बहुत अधिक है। तो ये वो जो सक्सेसफुल फॉर्मूला है उसको हमने अपनाया है हायर स्केल पे, तो इसलिए क्योंकि सप्लाई डिमांड दोनों बढ़ेंगे तो इन्फ्लेशन इसमें नहीं आ, आने की गुंजाइश कम है और इसी तरह मैक्रो स्टेबिलिटी भी बना रहेगा। ये मेरा सिद्धांतों पे अभिप्राय है।
चलिए, मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के साथ अगर अगर इन्फ्लेशन नहीं होता, इन्फ्लेशनरी नहीं होते हैं सारे के सारे रिफॉर्म्स या फिर जो एक्सपेंशन है, तो वो आम आदमी के लिए, आम जनता के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। अगला सवाल लेते हैं, सुभाष कुमार जी हैं, वो पूछते हैं, sir, government is saying that this budget is for Atmanirbhar Bharat, but can we say that this budget will play a crucial role in achieving five trillion dollar economy?
Subhash ji, uh, uh, again a very good question. Um, I think certainly this budget will play a significant role in India achieving the five trillion target. Um, as I was explaining at the start uh, to the question that uh, Ajay ji had asked, uh, this budget not only accelerates the recovery that is happening, the V-shaped recovery that is happening, but it also lays the foundation for high growth in this decade. Um, so, you know, I, I think I would go a little further and say not only the five trillion, but even beyond that, this uh, budget has laid the foundation for that. As I was saying earlier, healthcare spending, which matters a lot for labor supply, labor productivity, infrastructure spending, which brings in private capital expenditure as well, um, and accelerates this virtuous cycle of investment, growth and consumption.
Um, and the financial sector reforms, mm. uh, the private enterprise policy. For instance, I would mention that day before yesterday, the Honorable Prime Minister's statement in uh, Lok Sabha uh, is a seminal moment in India's economic history because he's talked about wealth creation and the role of the private sector, the mm. salutary role of the private sector. So all that also will contribute to productivity. So I do think that this will play a big role in, you know, us achieving the $5 trillion goal and beyond.
अब तो मुझे इससे ध्यान आ रहा है कि जो पिछले साल का जो आर्थिक सर्वेक्षण था उसमें ग्रोथ, जो जिस साइकिल की आपने बात की ग्रोथ, उसके साथ साथ आपको इन्वेस्टमेंट आएगा। इस साल के इकोनॉमिक सर्वे का अगर मेन फोकस अगर आप देखें, वेल्थ क्रिएशन जैसे पिछले साल का था, तो इस बार आपको क्या लगता है कि आपने पैंडेमिक को स्टडी करने पर ध्यान दिया, क्योंकि उससे बड़ा एक तरह से डिटेल एनालिसिस हमें कहीं और मिलती नहीं है।
हाँ, अ, क्योंकि इस इस साल का सर्वे जो है एक वैश्विक महामारी के बाद आया, और दूसरी बात यह कि जैसे हम जब महामारी के लिए रिस्पॉन्स क्या होना चाहिए जब हम उसको देख रहे थे, तब स्पेनिश फ्लू का जो एपिसोड था दो हज़ार उन्नीस सौ अठारह, उन्नीस सौ उन्नीस में, उसको काफ़ी हमने ही नहीं, इसमें देश विदेश में सबने देखा।
हम्म, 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 हम्म। सभी लोगों ने कंपेयर किया
तो इसी तरह हम हमारा ये आ, मानना था कि इतिहास भारत के इस रिस्पॉन्स को भी 50-100 साल बाद भी इसको देखेगा।
फिर से। हम्म,
तो इसीलिए हमने जो भारत जो भारत ने जो साहसी कदम लिए उस पे काफ़ी और जो पॉलिसीज़ लिए उसका पहले चैप्टर में हमने विश्लेषण किया। इसके अलावा जो जो थीम की आप बात कर रहे थे, क्योंकि इस ऐसे एक महामारी के बाद हमें ग्रोथ पे फोकस रहना है, तो जो जो सर्वे का जो एम्फेसिस था वो ग्रोथ पे था।
हम्म, हम्म,
ग्रोथ के लिए तो इस जैसे काउंटर साइक्लिकल फिस्कल पॉलिसी करिए कि जब आपकी economy में में इस तरह की स्थिति आई है तब सर सरकार खर्च करे ताकि ग्रोथ आए। इसी तरह इनइक्वालिटी और ग्रोथ की जब बात करते हैं उसमें भी आप ग्रोथ में ही फोकस रहिए, और ग्रोथ के लिए जो भी आपके जो साधन है उन साधनों को एक्चुअली आप फोकस करें, हेल्थ केयर स्पेंडिंग, आपकी जो वेलफेयर स्पेंडिंग जो है, इन सब में।
जी।
तो ये ग्रोथ पे ही इस बार फोकस किया था हमने इस बार के आर्थिक आर्थिक सर्वे में।
तो ग्रोथ की अगर हम बात करें तो ग्रोथ का मॉडल आपके हिसाब से क्या होगा? क्या हम scam led growth, NPA led growth या फिर कहें ग्रोथ विद इन्फ्लेशन, आपका मॉडल क्या है अगर आप ग्रोथ की बात करें in in ideal macro economic terms?
तो ये भी ये भी अच्छा सवाल है। जो मॉडल है वो 2018-19 के आर्थिक सर्वेक्षण में हमने दिखलाया था। उसमें हमने पिछले 50 वर्षों में जितने भी देश जहां की 5% रियल टर्म्स में विकास दर, जीडीपी का विकास दर, लेकिन सिर्फ एक दो साल नहीं, एक दशक, पूरे एक दशक में पाँच प्रतिशत या उससे ज़्यादा विकास दर हुआ। तो ऐसे सारे राष्ट्रों को हमने उसको, उसका विश्लेषण किया और उस विश्लेषण से हमने ये पाया कि आप जो जब भी ऐसे राष्ट्र को देखते हैं जिसने पाँच प्रतिशत से ज़्यादा विकास दर एक दशक के, के लिए किया है, तो वो वर्चुअस साइकिल के कारण आता है।
ग्रिप किया। हम्म,
और ये वर्चुअस साइकिल पहले निवेश से शुरू होता है, निजी निवेश से।
ओके। हम्म,
निजी निवेश के कारण आपकी ग्रोथ बढ़ती है, जीडीपी ग्रोथ बढ़ती है, नौकरियां भी बनती हैं, और जिसके कारण आपके लोगों के हाथों में पैसा आता है, क्योंकि नौकरियां बनती हैं और, और वेजेस भी बढ़ते हैं। तो जब लोगों के हाथों में पैसा आता है तो वो जाके उसको खर्च करते हैं।
खर्च भी करते हैं।
जब खर्च करते हैं तो आपका कंजम्पशन बढ़ता है, और कंजम्पशन को देख के एक्चुअली वो कंजम्पशन बढ़ने वाला है देख के निजी क्षेत्र और निवेश करता है।
निवेश, ठीक है।
तो इस तरह ये जो चक्र है आपका, जो श-, अ, निवेश से लेकर विकास दर, विकास दर से लेके कंजम्पशन, और ये जो चक्र है तेजी से चलने लग, चलने लगता है। तो यही हमने बतलाया है। और इस साल जो बजट है ये इस, इसी मॉडल को और तेज करता है, क्योंकि विकास दर के लिए जैसे हमने कहा निवेश, निजी निवेश बहुत महत्वपूर्ण है, और इस निजी निवेश के लिए जो सार्वजनिक क्षेत्र है वो निवेश करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जैसे हम अर्थशास्त्री कहते हैं crowding in of private investment, क्योंकि ऐसे समय में थोड़ा रिस्क अवर्शन रहता है आपका जो निजी क्षेत्र है। तो जब सरकार आगे बढ़ के खर्च करती है कैपिटल एक्सपेंडिचर में, तो वो जो निजी निवेश है वो ट्रिगर होता है और वर्चुअस साइकिल आपका अच्छा चलने लगता है। तो यही मॉडल है।
तो ग्रोथ का एक तरह से बबल ना बने जो कि किसी, अ, किसी वजह से जाकर के फिर वो बस्ट हो और आपको एक थोड़ा सा शॉक लगे।
हम्म, हम्म।
अ, आपने <laughs> जी।
तो उसमें मैं एक्चुअली जस्ट दो मिनट ऐड करना, जैसे पहले भी बता रहा था कि हमने सप्लाई और डिमांड दोनों में काम किया है।
हम्म,
आपका बबल तब बनता है जब आप सिर्फ डिमांड पे करते हो, हाँ, और, और उसमें भी सिर्फ आप रेवेन्यू स्पेंडिंग पे खर्च करते हो, क्योंकि रेवेन्यू स्पेंडिंग से आपके एसेट्स नहीं बनते और कैपिटल स्पेंडिंग से एसेट्स बनते हैं, और एसेट्स बनने के कारण सप्लाई भी बढ़ती है, डिमांड भी बढ़ती है, और डिमांड जो बढ़ती है वो सस्टेन्ड, अ, रूप में बढ़ती है, सिर्फ एक दो साल के लिए जैसे बबूला आता है वैसा नहीं, अ, सस्टेन्ड रूप में बढ़ती है।
मतलब आर्टिफिशियली फोकस करते हैं किसी एक चीज़ पे। हम्म, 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 हम्म,
तो इसीलिए ये जो है ऐसा एक सस्टेन्ड मॉडल ऑफ ग्रोथ होती है।
हम्म। तो, अ, अब हमने पहले देखा 2004 के आसपास, अ, जब ओपन स्काईज पॉलिसी आई तो एविएशन सेक्टर काफ़ी फ्लरिश किया। अ, उसके बाद में टेलीकॉम सेक्टर का आप जिक्र कर ही चुके हैं, बैंकिंग उसके बाद बहुत ज़्यादा एक्सपेंशन किया, इंश्योरेंस मुझे लगता है फिर नेक्स्ट रेवोल्यूशन, अ, पर, अ, आप लोग ले जाने की तैयारी में। एक अगला सवाल अभिषेक सिंह का है, अ, वो जानना चाह रहे हैं कि how will this potential revamp change the insurance sector, what are the challenges and room to manoeuvre ahead, so what lies ahead sir?
Uh, Abhishek ji, uh, firstly, the important change in policy this time Where the, in, the limit for FDI has been increased from 49% to 74% is a very important uh, change. Because if you look at the insurance sector in India, it's quite underpenetrated. Mm. Um, while COVID has certainly brought attention to insurance, life insurance and health insurance, but overall India, in India, insurance is still underpenetrated. Uh, and therefore, this is an area where we need more players mm. to come in so that they can all contribute in increasing the insurance penetration in the country. And there, I think this, this particular move is very important. Um, it will uh, you know, enable competition um, and thereby also you know, push the existing players also to, also to come up with better products, more innovative products, more you know, innovative organizational models to reach the consumer. So overall, I think I am very optimistic about the insurance sector in the coming decade. Uh, the challenges I think will be, you know, especially in convincing the Indian consumer that insurance is something that is necessary. It's a necessary product um, because uh, what an insurance does is, you know, you never want to use insurance, but you want to keep it. It's like um, car insurance, you know, you don't want to get into an accident, but you want, but I think the big challenge really is to convince the Indian consumer that this is a necessary product, because it, what it does is it, it takes care of very large expenditures that can happen with small mm, chance. Mm, and, and mm, convincing the Indian consumer, I think, is what all these companies will have to work really on, uh, especially those at the bottom of the pyramid. Uh, for instance, agricultural insurance and other forms of insurance.
And sir, uh, then uh, uh, what, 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 what role do you see uh, the public sector uh, insurance companies do we have? We have just, you know, uh, one or two big, uh, you know, life on the life side, on general side, uh, we have four uh, big companies. What are the future? Are you going to actually merge them? Uh, we are also, you know, listening about the IPOs of some of the insurance sectors. What, what is the uh, road ahead?
So, um, you know, one public sector insurance company is actually going to be uh, divested, um, which means that there will be some public sector insurance companies still, and they will compete with the uh, private sector insurance companies. And in general, well-regulated competition is something that is always good for the industry. Mm-hmm. For instance, last year's economic survey, we had shown how in the telecom sector, so many players coming in actually led to uh, you know, huge telecom revolution. Uh, day before yesterday, the Honorable Prime Minister was also talking about this. Um, similarly, if you look at airlines, there was a time when there were only two airline companies. Um, and, you know, I remember, for instance, paying a fare of about 14,500 rupees in 1995 for a travel from Calcutta to Bombay. Now, if you work in real terms, that may be 50,000 rupees today.
Yes, yes,
Um, so compared to 50,000 that, uh, you know, one would have been paying actually if there were only two, two um, you know, airline companies, mm.
yes.
today you pay only 5,000, 6,000 rupees. That again illustrates the, the uh, impact of competition. Similarly, if you were to take the, uh, you know, banking sector again, when private banks were given licenses in the 1990s, that has also helped because they've pushed the public sector banks as well.
So going forward, therefore, I think the policy on FDI together with one of the public, the public sector insurance companies being privatized, I think will bring more competition and thereby will really benefit the consumer.
तो अब मैं फिर से मैक्रो नंबर्स पे आता हूँ और फिस्कल डेफिसिट को लेकर के आ, आ, कितना कॉन्फिडेंट हैं आप कि हम 6.8 का जो टारगेट रखा गया है उसको हम अचीव कर पाएंगे, और जो एक्स्ट्रा बजटरी रिसोर्सेज जो कि रिड्यूस कर दिए गए हैं 31,000 करोड़ और रुपीज़ से हम नील पे अगले साल, तो ये जो फाइनेंसिंग है अगले साल के लिए किस तरह से प्लान की जाएगी, अगर आप उस पर रोशनी डाल पाएँ।
So, so, uh, देखिए, जो फिस्कल डेफिसिट का जो टारगेट रखा गया है बजट में छः दशमलव आठ प्रतिशत का है अगले आगे आगे वित्त वर्ष के लिए।
अगले साल
इसमें से क्योंकि जैसे पहले भी हम बात कर रहे थे, जो आपके आपके ऑफ बजट फाइनेंसिंग जो है, <coughs> ऑफ बजट फाइनेंसिंग जो कि बजट में नहीं होती थी, जिसका कि वित्त मंत्री साहिबा ने पिछले बार एक अच्छा उद्घाटन किया था, जो कि सारा ऑफ बजट आइटम्स जो हैं अपेंडिक्स में डाला था बजट स्पीच में। इस बार वो भी उसके भी और आगे गए हैं हम, और हमने सारे जो ऑफ बजट आइटम्स हैं उसको बजट में ले आए।
बजट का हिस्सा लिया।
तो ये इसका योगदान ही करीब आ, मेरा मेरा आंकड़ा मतलब एस्टिमेशन बताता है करीब 1 to 1.2 percent actually is the off budget items coming on to on budget.
हम्म हम्म okay
इसका मतलब यदि पिछले साल की जो प्रैक्टिस थी उसको यदि हम कंटिन्यू करते तो आपका जो फिस्कल डेफिसिट है पाँच पाँच दशमलव छः पाँच दशमलव सात तक ऐसा रहता।
हम्म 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 हम्म
नाउ ये भी मेरे अनुसार एक्चुअली इसको हम अचीव कर पाएंगे, क्योंकि यदि यदि आप जीडीपी ग्रोथ देखें, टैक्स रेवेन्यूज़ देखें, नॉन टैक्स रेवेन्यूज़ देखें, इनमें सारे में जो एस्टिमेट्स हैं काफ़ी कंजर्वेटिव लिए गए। और मैं ज, जल्दी से इसको बताता हूँ। जैसे बजट में मैं कह रहा था साढ़े दस प्रतिशत की ग्रोथ रेट ली गई है, इकोनॉमिक सर्वे ने ग्यारह प्रतिशत कहा, आईएमएफ साढ़े ग्यारह कहता है। टैक्स रेवेन्यूज़ की जो ग्रोथ है वो साढ़े सोलह प्रतिशत ली गई है करीब, और इन ग्रोथ रेट को लेके और टैक्स बॉयंसी को लेके देखें तो करीब साढ़े अठारह अठारह से साढ़े अठारह प्रतिशत आपकी टैक्स रेवेन्यूज बढ़ सकती है, लेकिन साढ़े सोलह ही ली गई है।
ओके हम्म
इसी तरह आप नॉन टैक्स रेवेन्यूज लें तो one point one lakh seventy five thousand crore की जो एस्टिमेट है उसमें एल आई सी का I P O, B P C L, Air India, Concor वगैरह जो कि पिछले साल से चले आ रहे थे, उन पर एक पिछले साल से काम हो रहा है, उनका एस्टिमेशन है, तो ये भी मेरे अनुसार उसका वो अचीव कर सकते हैं।
नहीं हो पाए। हम्म
इनमें ये, ये जो एक लाख पचहत्तर हज़ार करोड़ की जो डिसइन्वेस्टमेंट रेवेन्यू है उसमें आपके जो दो पब्लिक सेक्टर बैंक हैं और एक इंश्योरेंस कंपनी, उनको उसमें जोड़ा नहीं गया है।
ओके
तो ये सब आप मिला के देखें तो मेरे अनुसार जो है ये ये जो छः दशमलव आठ प्रतिशत का जो फिस्कल डेफिसिट का हमने अनुमान लगाया है उससे हम बेहतर कर सकते हैं।
हम्म शिवेंद्र सिंह जाडौन, हाँ हमारे अगले दर्शक हैं, वो आ, उनका सवाल यह है, the World Bank and the United Nations have said that the pandemic may lead to an increase in poverty in India, what is your side on this, what is your take on this, क्या व्यू है सर आपका?
शिवेंद्र जी, I think what we have to realize is that uh, every every country in this world, um, because of the pandemic, you know, is facing a decline in growth this year. Uh, for instance, the uh, IMF's World Economic Outlook in uh, June had mentioned that um, if you look at the percentage of countries where GDP will decline this year, it's the largest in a one and a half centuries. Mm, so mm, the pandemic is having an impact on growth. Um, but from the Indian perspective, I think what is really uh, heart, heart, heartening is that in the coming year, you know, we are expected to have uh, 11% or 10.5 to 11% growth, uh, which will really ensure that whatever momentum we may have lost this year because of the pandemic, we will recoup that momentum. Um, and uh, the, you know, as we were discussing earlier as well, the steps that have been taken in this budget and over the last one year as part of the Atmanirbhar uh, Bharat 1 to 3 packages, all those together will, you know, will really help in, you know, taking India into a high growth path. And as uh, we had shown in the economic survey chapter on growth and inequality, when gr- GDP growth goes up, mm, poverty reduction mm, actually goes down, you know, it really gets accelerated. In fact, 85% of poverty reduction since the 1990s has come from growth. So I think the, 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 the prospect of high growth in the coming year and going forward is something that positions India well for actually reducing poverty in this decade.
And sir, that was very interesting uh, that the matrix of inequality that you assessed in the uh, economic survey. Could you just elaborate on that, how, how the things are shaping and uh, uh, what was the you know basis for this uh, kind of you know uh, interesting uh, you know uh, analysis for that?
See, the motivation uh, for writing that chapter was that, you know, um, there was there is a there is a lot of debate, and especially after COVID, the debate on inequality, you know, did get um, a lot more attention, and rightly so. Um, if you look at the way the debate has shaped in the advanced economies especially, there is a conflict there between growth and inequality. Hmm. Um, because and, and partly because they are at a different stage of development, the potential growth rate, they, you know, these countries are likely to grow at 2, 2.5% in real terms. Um, so we basically wanted to ask the question that the way the narrative is happening in the advanced economies, hmm. is that same narrative, you know, right for India? Is it based, you know, how, how would India actually, uh, you know, look at this narrative? And that's why we went and looked at the data um, across states in India. And what we found very, very, you know, interestingly, and in some sense, uh, you know, I think was a positive surprise as well, is that this tension that you see in the advanced economies between growth and inequality mm, mm, mm. actually is a convergence uh, in the Indian context. Mm-hmm. Because uh, in the advanced economies, Higher inequality lowers you know, health and social, all social e- economic indicators, um, mm, mm. while growth actually either has no effect or actually, you know, improves it.
Okay.
So there is that tension there, mm, you know, they're in conflict. But in the Indian context, actually both inequality and growth have the same effect. Um, so this tension and inequality that you see in the advanced economies does not manifest in India. And I think uh, the reason for that is, uh, one, our potential growth rates are much higher at, you know, we can grow at six and a half, seven, seven and a half percent for sure. And the uh, economics uh, research also shows that when you expand the pie, the resources that you get out of that, you can use it well for redistribution, for, for reducing, you know, poverty as well. So I think that also highlighted that for India, at the stage at which it is, India must continue focusing on just growth hmm. and be very, very focused on it.
Sir, अभी वर्ल्ड बैंक से एक जो सवाल उनका जिक्र किया उन्होंने, हमारे एक दर्शक ने, आपने एक चैप्टर और है क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज के ऊपर एक एक तरह से उनको सीधे सीधे स्पष्ट संदेश दिया कि आपके जो आपकी जो मेथडोलॉजी है india के कॉन्टेक्स्ट में उतनी क्रेडिबल नहीं लगती है जितनी कि होनी चाहिए। अभी एक और नमुरा है जिन्होंने स्टेटमेंट दिया है कि there is a risk of downgrading India sovereign rating agency, उस पर आपका क्या कहना है? उसके बाद में फिर इस पर फॉलोअप क्या।
इसमें आपने दो सवाल पूछे हैं। एक तो जो india की सॉवरेन रेटिंग है और रेटिंग की सॉवरेन रेटिंग की जो मेथडोलॉजी है उस पर, इसमें दो बातें देखना योग्य है।
बिल्कुल।
एक ये कि जीडीपी, ओवरऑल जीडीपी को जितना वेट देना चाहिए, जो ratings methodology, sovereign rating methodology है वो उसको उतना देती नहीं है। क्यों? क्योंकि जब आप जब आप किसी राष्ट्र की जो उनकी जो ऋण है, ऋण की भरपाई की क्षमता देखते हैं तो पूरा जीडीपी को दे लेना चाहिए। जीडीपी आपका उस साल में आप कितना कितनी गतिविधियां होती हैं, आर्थिक गतिविधियां, उसका एक आंक, उसका एक एक आंकलन करता है। तो जीडीपी पर कैपिटा पे उतना ध्यान ना दिए जो जीडीपी पे, क्योंकि ऋण आप जो देंगे प्राइवेट सेक्टर का या जो government सेक्टर का, वो आपके जीडीपी से होता है।
हम्म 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 ऑब्वियसली।
इसीलिए हम डेट टू जीडीपी देखते हैं, debt to GDP per capita नहीं देखते हैं, हम जी डेट टू जीडीपी देखते हैं।
जी जी जी। per capita नहीं देखते हैं। जी जी।
और ये रेटिंग एजेंसीज भी करती हैं डेट टू जीडीपी, लेकिन जब वो अपना इंटरनल जो उनका रेटिंग मेथोडोलॉजी उसमें जीडीपी पर कैपिटा पर ज़्यादा ध्यान देती हैं, ना कि जीडीपी पे। और यदि इसको ले इसको समझ कर आप देखें फिर जब जो पांचवा सबसे सबसे बड़ा देश है जीडीपी के अनुसार, वो आज की तारीख में भारत है।
हम्म।
और यदि पिछले 30 साल से देखें आप तो जो पांचवा देश है, ये कभी इंग्लैंड रहा है, यूके रहा है, कभी जर्मनी रहा है, ऐसे अब देखें तो ये पांचवा राष्ट्र ट्रिपल ए रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
और जब चीन बना पांचवा राष्ट्र या भारत बना, तभी इसमें एक प्रेसिपिटस फॉल आता है। तो ये तो पूछने वाली बात होगी कि भाई कि हम जब बनते हैं पांचवा पांचवा राष्ट्र तो ऐसा कैसे है कि रेटिंग एक्चुअली इतनी कम हो जाती है?
हाँ।
क्योंकि जीडीपी आपकी जैसे मैंने बताया जीडीपी बहुत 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 अहम तो बाकी जब राष्ट्र जब पांचवें स्थान पे थे तो वो ट्रिपल ए थे और चीन और भारत बन जाए तो एक्चुअली इसमें तो ये पहला प्रश्न।
उनकी पर कैपिटा पे बेस, हाँ, ठीक।
इसी तरह दूसरा प्रश्न है बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके जो रिजर्व्स हैं जब देश में पूर्ण कैपिटल अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी नहीं होती है तो रिजर्व्स आपके कितने हैं और आपके आपके टोटल ऋण प्राइवेट सेक्टर को भी मिला के कैसे हैं?
हम्म। मिला के कितने? हम्म।
तो भारत में यदि आप देखें तो हमारी जो रिजर्व्स हैं वो हमारे total private sector and government debt को साथ में लें तो आपके ऋण इतनी है और आपके रिजर्व्स इतने हैं। तो इसका मतलब कि उसी दिन एक ही दिन में सारे कंपनी ये बोले रिजर्व बैंकिंग हमको सबको पे करना है तब भी हमारे रिजर्व्स पर्याप्त हैं उसको एक्चुअली देने के लिए।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। ओके।
दूसरी बात कि हम नेट क्रेडिटर हैं हमने ज्यादा उधार दिया है बाकी देशों को ना कि हमने उधार लिया है।
हम्म
तो जब जिसने ज्यादा उधार दिया है तो वो कैसे डिफॉल्ट कर सकता है?
हम्म हम्म। अच्छा, डिफॉल्ट भी हमने कभी नहीं किया, ये भी शायद
कभी नहीं किया, कभी नहीं किया हमने। आ, हमने उन्नीस सौ इक्यानवे में जब हमारी बैलेंस ऑफ पेमेंट्स क्राइसिस हुई थी तब तब हमने एक्चुअली सोना लेके बैंक ऑफ इंग्लैंड में लगाया था, वहां पे रखा था। तो तो इस तरह का यदि ये सब आंकड़े इकोनॉमिक प्रिंसिपल्स के आधार पे हमने प्रश्न पूछा है तो इनका आप जवाब दीजिए। ये आ, दूसरी जो बात आप कह रहे थे जो नोमुरा की, उसी तरह एक्चुअली दो दिन पहले एक मिंट में अच्छी आर्टिकल आई जिसमें यह भी बताया गया बताया गया कि यदि आप फिस्कल डेफिसिट भारत का लें जो कि इस साल साढ़े नौ प्रतिशत रहेगा और साढ़े नौ से बेहतर भी हो सकता है, लेकिन साढ़े नौ साढ़े नौ लेके ही चले तो आईएमएफ का जो फिस्कल मॉनिटर है उसमें उसमें आंकड़े देखें तो इमर्जिंग economy जिसमें कि भारत, जिसका एक भारत एक हिस्सा है, तो उसमें देखें तो उनका जो एवरेज है वो साढ़े ग्यारह प्रतिशत है इस पूरे साल के लिए, और हम हम साढ़े हम हम साढ़े नौ प्रतिशत पे हैं।
ओके। मान के चलते हैं, हाँ। हिस्सा है इस पूरे साल के लिए। Okay, we are doing better. हम्म
तो बाकी इमर्जिंग इकोनॉमीज के मुकाबले हम काफ़ी अच्छा कर रहे हैं।
हम्म
तो वही आर्टिकल ने दिखाया था कि एक्चुअली तो ये तो दोबारा प्रश्न पूछा था इसने, तो इसको लेके यदि देखें तो मेरा आंकलन ये है कि हमारी फिस्कल फिस्कल स्पेस जो है हमने बहुत अच्छी तरह इस्तेमाल किया है और ग्रोथ जो हमारी आने वाली है, और जैसे हमने दूस, दूसरे चैप्टर में भी दिखलाया था कि जी ग्रोथ जब आती है आपकी डेट टू जीडीपी रेशियो कम होती है, तो ये भी आप इनको सब लेके देखें तो मेरा मानना है और काफ़ी एक्सपर्ट्स का भी मानना है कि ये जो जो आ, आ, कहा जा रहा है कुछ इसमें थोड़ा ओवरब्लोन है।
ओके। हम्म हम्म ओके, तो इसका मतलब ये जो पूरा क्राइसिस है उसको हम लोगों ने एक तरह से अपॉर्चुनिटी के तौर पर देखा और हमारी जो फिस्कल मैथमेटिक्स था वो और भी ज़्यादा इंप्रूव हुआ और क्रेडिबल भी हुआ, ट्रांसपेरेंट भी हुआ। अगला सवाल लेते हैं शिवांगी गुप्ता, ये जानना चाह रहे हैं, lot of policy support has been announced to tackle the supply side of economic downturn. On the demand side, what are the measures which can be extended expected in the near future?
Shivangi ji, I think this is a good question.
I would uh, humbly request you to read the first chapter of volume 1 of this year's economic survey. Uh, I'll give you a short, an, an answer, but a lot of the details are there in that chapter because we've you know, talked about not only the supply side policies, but also the demand side policies mm. and how India was very <coughs> different from other countries in the way we actually adopted demand side policies. Um, the first uh, principle of that was that we actually wanted to ensure that the taxpayers' money is really well spent. And, you know, let me explain what it is. If suppose I have to invest my money and there is one vehicle where I invest 100 rupees and I'm going to get only 98 rupees. In other words, I'm going to lose 2 rupees. That's one, one venue. Another venue where I invest 100 rupees, I get 245 rupees in this year. And over the course of the next 2-3 years, I get 480 rupees. Mm. Now, if, if it were my money, which, which vehicle would I choose? Obviously, the second one. Now, the first one is revenue spending. Hmm. Second one is, is capital spending for the taxpayers' money.
Capital expenditure,
Hmm. So, our fiduciary responsibility is the way we would invest, invest our own money, same way we actually, with the same care, we invest actually the taxpayers' money as well.
government's money.
Hmm. And that is why we've actually invested in capital expenditure. So, if you notice after, you know, from the month of October onwards, um, capital expenditure has increased by about 130% in October, about 250% in November, and 80%, 80 plus percent in December. And we did this because we did not want to actually fiscally, you know, use uh, scarce fiscal resources when the lockdown was on, when economic activities were restricted and uncertainty was very high.
Mm, mm, mm,
Because when there is uncertainty, it's just common sense mm, that, mm, you know, people will keep cash with themselves, saying we may need it for tomorrow if somebody becomes sick.
Absolutely.
People will not go and spend on buying a TV or a house, the discretionary spending.
Mm, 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 absolutely.
That is why we conserved it. And when the economy started unlocking, that's when we, you know, we spent. In some sense, you know, those of you who have driven a car or know about it for sure, if you have clamped the brakes on the car, at that time, pressing on the accelerator only wastes fuel.
It is not aware, absolutely.
But once the clamps is removed, brakes are removed, then you, uh, you know, press on the accelerator, it actually, you know, really proceeds fast.
And then you accelerate.
And that is exactly what we are doing. We've really slammed, you know, slammed on the accelerator on capital spending after the brakes have been removed. These will really help in building demand, as is explained, uh, because when capital spending happens, you know, construction activity goes up, which creates jobs in the formal and informal sector, steel companies, cement companies, furniture companies, lots of others, all of them actually get more demand. They'll, you know, build factories, investment, they'll hire people, all that creates a lot of demand as well, and in, and in a very sustained manner.
And you're also removing the roadblocks uh, by reforming other sectors uh, going forward.
Absolutely, absolutely, yeah.
Uh, Pinky Kasna is asking that divestment target for FY20 uh, 22 has been set at two lakh, uh, ten thousand crore rupees, which is 233% more than previous year's budget target of 65,000 crores. Uh, in uh, such a situation, when private player buys stake in government companies, what alternative provision would be made available to employees working in the old system? So let me tweak uh, this question a bit. Uh, how this, uh, how you already answered this, this divestment target, how it is going to be met, uh, but uh, uh, the concern of uh, mm-hmm. Pinky Kasna about the uh, welfare of the employees, uh, how do you tackle that, sir?
Uh, so Pinky ji, first thing I want to actually just correct that, uh, two lakh ten thousand crore was the budget estimate for last year. This year's budget estimate is one lakh seventy-five thousand crore.
Yes.
So I think just a, just a correction. But your question, I think, is a good one, and, um, uh, you know, uh, the government remains absolutely committed to ensuring that the, uh, that the disinvestment and privatization happens with the minimum amount of, uh, you know, uh, adverse impact on employees, and all the necessary steps will be taken to ensure that that is the case.
Hmm. Now come, uh, जो हेल्थ रेगुलेटर की आपने बात की सर, अब मैं उस पर आता हूँ, उसकी क्यों ज़रूरत आपको लगी और हेल्थ सेक्टर इतना इंपॉर्टेंट क्यों दिखाई दिया इकोनॉमिक सर्वे में भी, उसके बाद बजट में भी? आयुष्मान भारत का इम्पैक्ट हम लोग देख रहे हैं, वो एक रीजन हो सकता है, पर आप थोड़ा एलोबरेट करेंगे प्लीज़।
Um, ये, uh, एक बहुत अहम सवाल है, क्योंकि जैसे कोरोना ने साफ-साफ, अ, दिखलाया है कि हेल्थ सेक्टर जो है आपका बहुत अहम, अ, इसीलिए हमने टाइटल भी दिया कि, अ, health care takes center stage finally. Um, and, uh, the reason this is important is, um, in healthcare, you know, when you go to the doctor, um, the doctor who's prescribing, you know, let's say some medicines or some procedures is also the expert. Um, and as Nobel Prize winning research by Kenneth Arrow in 1963, so, uh, you know, more than 57 years before now, 57, 58 years, showed that this problem of asymmetric information is basically economic jargon for, you know, the, uh, one person having a lot more information than another person.
Absolutely.
So in this case, basically the doctor or the hospital having a lot more information than the patient. This is also the case in finance, you know, in the financial sector, the same problem of asymmetric information. So what the, you know, what, uh, Kenneth Arrow argued that because of this problem of asymmetric information, laissez-faire does not work very well in the, in, pri in the private sector, in, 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 in healthcare. So, you know, regulation therefore becomes important. And in the survey chapter, we've also provided evidence of this. For instance, uh, using data from Ayushman Bharat, we actually showed that if you take the same procedure, you know, cardiac procedures, for instance, inpatient cardiac procedures, Um, if, if a patient goes to a private hospital, pays all pays almost seven times as much as in the case of a public, you know, government hospital.
Government, public.
If, if you take, for instance, injuries, again, you know, seven times as much. Cancer treatment, about five times as much. Uh, uh, exactly, I'm going to come to that.
But why? Because of the quality is better or?
No, that's not the case actually, that it's not that necessarily quality is better, because, and we go and examine this, that one measure of quality that healthcare research always recommends is readmissions. In other words, a patient got, came and got admitted initially, you know, didn't get fully cured and therefore has to get readmitted. So readmission is a good proxy for, for quality of the treatment. And what we find is that actually, if anything, the, you know, the, the readmission rates are higher in the private sector than in the public sector, which clearly suggests that it's not the case that the quality of treatment is significantly better in the private sector than in the public sector. Mm-hmm. So when you put the two together, you have, you, you know, the patient is paying much higher price, mm. but not necessarily getting much higher, you know, quality of treatment, possibly the same kind of treatment maybe. Um, then it suggests this, that there is a problem of asymmetric information here, which is something that Kenneth Arrow, you know, had highlighted, and the evidence that the survey provides is very consistent with something that this Nobel Prize winning research had pointed out. Therefore, there is actually the need for regulation so that this problem of asymmetric information is really addressed, and, you know, Indian patients, con- healthcare consumers can get, you know, healthcare even from the private sector at affordable prices, hmm. because about two, two-thirds of healthcare in India is done by the private sector, and that's hmm. good, you know, hmm. but it's just we need to regulate. I you know, I think the message is very clear. We want to really respect the private sector. The, uh, you know, the, the Honorable Prime Minister also said it, but when there are some problems, actually we need to fix that as well, so that it really becomes even more capable of serving the Indian consumer.
Okay. So Deepmala Kaushik, ये uh, पूछना चाह रहे हैं कि Union Budget में डिजिटल india और आत्मनिर्भर भारत को किस प्रकार से मजबूती मिलेगी। हमने देखा कि uh, जो अब भारत नेट है उसको एक्सपेंशन ज़रूर मिल रहा है, डिजिटल पेमेंट्स के uh, बहुत सारे uh, जो अभी आंकड़े आए हैं वो काफ़ी एनकरेजिंग है। तो डिजिटल india और आत्मनिर्भर भारत को किस तरह से मजबूत करेंगे?
अच्छा सवाल है। अम, जैसे आप देखेंगे कि कोरोना के बाद अम, जो, जो डिजिटल economy है उसमें बहुत तेज़ी आई है, और अम, इसमें एक बहुत एक इंटरेस्टिंग सा ऑब्जर्वेशन है जो मैं, मैं, मैं करना चाहता हूँ।
जी।
अम, जब, अ, जब महामारी का दौर चल रहा था तब भारत ने जो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र्स थे वो एक क्लिक से किया, करीब करीब साठ करोड़ लोगों को हमने एक्चुअली जो है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र दिया। अ, जो इसमें सारी दुनिया में सबसे विकसित देश जो है अमेरिका, अमेरिका में उन्होंने पहले चेक्स प्रिंट किए, अ, अ, उनके राष्ट्रपति से साइन लिया, उसके बाद सारे चेक्स क्योंकि एक साथ मेल नहीं किए जा सकते थे तो स्टैगर्ड रूप में यूनाइटेड स्टेट्स पोस्ट ऑफिस ने उनको एक्चुअली दो महीने लगे उनको सारे चेक भेजने में।
हम्म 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 ये बड़ा इंटरेस्टिंग है।
चे, चे, चेक जाके एक्चुअली लोगों के हाथ उनके घर पे पहुंचा।
उसके बाद ये जिन कहाँ पे पहुँचे वो एक्चुअली वो लिफाफे से निकाल कर जाके एटीएम में उन्होंने डाला और उसके बाद चेक निकाल, कैश निकाला।
ओके।
तो इतना सब सो जो सबसे विकसित देश में है वहाँ पे, और जो इन्होंने इतने मेहनत से किया हमने सिर्फ एक क्लिक से कर दिया।
हम्म हम्म हम्म।
ये कैसे हुआ? क्योंकि जनधन अकाउंट जो है आपका आधार है, मोबाइल है, जैम ट्रिनिटी, उसके कारण।
सब लिंक है जी।
और इसी को कोविड के कारण उसको काफ़ी एक्सेलरेशन मिला है।
हम्म हम्म।
डिजिटल ट्रांजैक्शंस में करीब ढाई तीन प्रतिशत वृद्धि हुई है।
हम्म।
और इस बार इस साल जो बैंकिंग सेक्टर और फाइनेंशियल सेक्टर में जो इतने सारे कदम लिए गए हैं, तो इससे जो डिजिटल economy में और बहुत तेजी आएगी, क्योंकि कंपटीशन जब बढ़ेगा तो डिजिटल economy में इसमें ज़रूर बहुत तेजी आएगी।
जी।
तो
और जिस तरह से हम हज़ार दिनों में सारे के सारे गांवों को जोड़ने जा रहे हैं भारत नेट के जरिए, जिसका जिक्र प्रधानमंत्री ने किया, मुझे लगता है वो और एक नया रेवोल्यूशन लेकर के आएगा डिमांड के हिसाब से भी।
एकदम नहीं नहीं, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा आपने पॉइंट रेज किया है, क्योंकि जब जो फाइनेंशियल इंक्लूजन है, हमारे पास 40 करोड़ अकाउंट है जो जनधन के, और ये सारे काफ़ी सारे आपके रूरल एरियाज में हैं।
और
तो वहाँ पे जब आपका डिजिटल ट्रांजैक्शंस जो इनेबल होंगे भारत नेट के के, के जरिए, तो रूरल economy में भी आपकी आपकी डिजिटल जो, जो ट्रांजैक्शंस है और काफ़ी बढ़ेंगी, और जिसके चलते आपके माइक्रो फाइनेंस और जो आपके बैंकिंग करस्पॉन्डेंट्स वगैरह होते हैं उनका भी बहुत अच्छा और इस्तेमाल होगा। तो ये एक अच्छा एरिया है जिसमें बहुत ग्रोथ हो सकता है आगे चलकर।
सर अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं थोड़ा सा समय को बढ़ा दूं, क्योंकि बहुत सारे सवाल हमारे जो दर्शक आ रहे हैं। मिताली जायसवाल वो जानना चाह रही हैं कि कृषि क्षेत्र में कई बदलाव किए गए इस बजट में, लेकिन ये जो सुधार किए गए हैं क्या वाकई किसानों के लिए फलदायी साबित होंगे? क्या उनको वाकई इसका फ़ायदा मिलेगा?
मिताली जी, बहुत अच्छा सवाल है। मैं इसको बहुत सीधे साफ तरीकों में समझाऊंगा। सामान्य ज्ञान है कि आप यदि कुछ खरीदने जाती हैं, किसी दुकान पे जाती हैं, तो जब आप खरीदने जाती हैं उस दुकानदार को यदि पता है कि आप सिर्फ उसी से खरीद सकते हैं और किसी से नहीं खरीद सकते हैं, तो दुकानदार जो है दाम एक्चुअली बहुत ज़्यादा लगाएगा।
हम्म।
लेकिन यदि आपको आपने कहा नहीं नहीं मैं आपसे आपसे ही खरीदना ज़रूरी नहीं है, मैं अगले के पास भी खरीद सकती हूँ, यदि उन दुकानदार को पता है तो दुकानदार जो है आपको वाजिब दाम देगा।
बिल्कुल सही।
तो यही चीज़ जो है आपके जो छोटे स्मॉल एंड मार्जिनल छोटे किसान जो हैं, यही सामान्य ज्ञान की बात है कि आज के तारीख में जो छोटा किसान है उसके पास ये विकल्प नहीं है। बड़े किसान, बड़े किसानों के पास ये विकल्प हैं, इसीलिए बड़े किसानों को उनके उनको दाम अच्छा मिलता है।
हम्म हम्म।
छोटे किसान जिनको कि जब वो एपीएमसी के गुट पे गुट में जाता है बेचने के लिए, वो गुट एक्चुअली उसको पता है कि इस किसान के पास कोई और विकल्प नहीं है।
ये और कहीं जा नहीं सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल
तो जिस तरह हमारे सामान्य जीवन में होता है जब खरीदने या बेचने जाते हैं, वही चीज़ ये जो छोटा किसान है, और हमें हम सबको उन, उसके लिए actually we should be really sympathetic to him, क्योंकि छोटा किसान उसके पास विकल्प नहीं है, और ये जो कानून है उसको विकल्प देने के लिए की जा रही है।
बिल्कुल सही बात। हम्म हम्म।
तो, तो आज।
अर्थशास्त्र के की दृष्टि से तो और सिर्फ सामान्य ज्ञान जो कि हम सब रिलेट कर सकते हैं उससे साफ साफ है कि इसका जो इंटेंट है ये एकदम सफ़ेद साफ है। छोटा किस छोटे किसान को एक्चुअली उसको एम्पावर करने के लिए है। बाकी जो भी बताई जा रही हैं वो मेरे अनुसार तो, और मैं तो साफ साफ कहता हूँ अफवाहें हैं।
<laughs> चलिए अगला सवाल तनु जिनवाल का है। वो कह रही हैं कि बजट 2021-22 में बयालीस शहरों में जो एयर पोल्यूशन है उसको काबू में करने के लिए 2217 करोड़ रुपए का ऐलान किया गया है, लेकिन क्या ये रकम कारगर साबित होगी? इसमें थोड़ा सा मैं जोड़ पाऊँ, जो अर्बन एक तरह से मिशन है उसको 2.0 जिसका जिसका जिसकी शुरुआत वित्त मंत्री ने की, उसका क्या असर पड़ेगा? और शहरों पर लोगों का ध्यान उतना नहीं था, शहर अपने भरोसे छोड़ दिए गए थे, <laughs> लेकिन अब लगता है कि जो स्वच्छता गांव में दिखी उसका असर अब शहरों में भी प्रधानमंत्री और वित्त मंत्री की पूरी टीम लागू करना चाह रही है।
ये अच्छा आपने एक्चुअली सवाल को और थोड़ा बिग पिक्चर कर दिया, क्योंकि यदि आप हेल्थ केयर में दे, देखें, हेल्थ केयर के दो भाग होते हैं। एक एक आपकी जो प्रिवेंशन है, जो रोकथाम करने के लिए, और जो दूसरा आपका क्योर यानी कि उपचार करने के लिए।
हाँ, प्रिवेंटिव क्योर,
जो रोकथाम करते हैं उसमें जब हम पैसा लगाते हैं, दोबारा वही टैक्स पेयर की के पैसे की बात आती है। जिस तरह हम निजी पैसे को निवेश करते हैं वैसे ही टैक्स पेयर को उतनी ही सावधानी से हमें निवेश करना होता है।
हम्म
तो यदि आप देखें तो रोकथाम में जितना पैसा लगता है उसका जो रिटर्न आता है, भले ही थोड़ा समय लगता है लेकिन बहुत अच्छे से आता है। जैसे कि एक इसमें रब ने बना दी जोड़ी में एक गाना आता है, हौले हौले से दवा लगती है, हौले हौले से दुआ लगती है। तो यही रोकथाम में भी ऐसी होता है, हौले हौले से दवा लगती है, लेकिन जो दवा लगती है बहुत बहुत ही सटीक लगती है। तो उसमें सैनिटेशन जो जैसे आप बात बात कर रहे थे, ड्रिंकिंग वाटर, ये बहुत महत्व महत्वपूर्ण है। और इसीलिए जो अर्बन जो सैनिटेशन प्रोग्राम है, स्वच्छ भारत का जो कैंपेन है, हेल्थ आउटकम्स को उसमें उसको उसमें बढ़ावा देने में बहुत कारगर रहेगा।
जी।
और इसके अलावा जो सवाल जो पूछा गया था उसमें भी पोल्यूशन में जो जैसे हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे बहुत ध्यान दे रहे हैं कि काफ़ी सारा जो पोल्यूशन होता है वो व्हीकुलर पोल्यूशन होता है।
हम्म हम्म हम्म
तो जब हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे और ध्यान दे रहे हैं, जैसे कुछ दिनों पहले मंत्री जी ने भी इस पे इस पे कहा है, तो उससे भी काफ़ी फ़ायदा आएगा। जो सैनिटेशन पे हम काम कर रहे हैं, व्हीकुलर पोल्यूशन पे काम कर रहे हैं, इसके अलावा जो बजट में इस साल एलोकेशन है, सब मिला जुला के देखें तो इसमें काफ़ी अच्छा एक आगे आगे चल के इसमें परिणाम आएंगे।
इससे पहले मैं रोहन के सवाल पर जाऊं, थोड़ा सा एक लाइटर वे में अगर मैं आपसे समझना चाहूं कि आप आपकी इतनी अच्छी हिंदी है, उसके पीछे क्या आप फिल्में देखते हैं, क्योंकि आपने बहुत सारी फिल्मों का भी जिक्र किया जब आप अपने चैप्टर्स को एक्सप्लेन कर रहे थे।
हाँ, मुझे बॉलीवुड फिल्मों का का शौक़ है। मेरे दो शौक़ हैं, क्रिकेट और बॉलीवुड।
हम्म
इसके अलावा एक्चुअली मेरी पैदाइश आज जो आज की तारीख में छत्तीसगढ़ में वहाँ पे हुई थी।
ओ
आ, हम तो तब तब तो मध्य प्रदेश कहते थे।
जी।
और मेरी पढ़ाई एक्चुअली जो चार साल की पढ़ाई मैंने कानपुर में की, तो तो हिंदी भाषी रहा हूँ मैं, और तो नेचुरल है कि हिंदी एक्चुअली, और हिंदी मुझे पसंद भी है बहुत।
हम्म जी। रोहन जानना चाह रहे हैं कि इस साल के लिए कुछ लोगों ने GDP growth for the financial 2022, ठीक है, ये तो पॉजिटिव है ही, what is your opinion on this regard? आपने इस पर जवाब थोड़ा सा दिया, लेकिन अगर मैं फोर्थ क्वार्टर की बात करूं इस साल, तो उसके बारे में क्या एस्टिमेट्स हैं?
Uh, मेरा अनुमान है अभी जैसे तीसरी क्वार्टर की भी, तीसरी तिमाही की भी आएगी, तीसरी तिमाही की अनुमान है कि मार्जिनली पॉजिटिव या मार्जिनली नेगेटिव, मार्जिनली पॉजिटिव होना चाहिए।
हाँ जी, ओके,
तो कि जो कि वी शेप्ड रिकवरी आपका twenty three point nine percent, तेईस दशमलव नौ प्रतिशत था पहली तिमाही में, दूसरी तिमाही में साढ़े साढ़े सात रह गया था, उसके बाद इसमें मार्जिनल पॉजिटिव होने का।
साढ़े सात, ओके।
और मेरा अनु, अनुमान है कि आगे जो चौथी तिमाही है उसमें और विकास दर में और तेज़ी आएगी आगे, और यही जो वी शेप्ड रिकवरी है इसी का का, का जो सिलसिला है वो जारी रहेगा, क्योंकि आगे साल में करीब ग्यारह प्रतिशत, साढ़े दस से ग्यारह प्रतिशत उस की विकास दर का का अनुमान है, जो वी शेप्ड रिकवरी आ रही है उसमें।
बहुत जल्दी से अगर बहुत सारे लोग बेस इफेक्ट की बात कर रहे हैं, अगले साल आपको इसलिए ज़्यादा दिख रहा है क्योंकि इस साल का बेस ऐसा है, इस पर आप क्या कहेंगे?
थोड़ी बहुत तो वो है, बेस बेस इफेक्ट तो रहती है, क्योंकि आप जब विकास दर आप जब नापते हैं तो एक्चुअली इस साल की जो जीडीपी है उसको लेके तो उसमें तो रहेगी, लेकिन ये ये भी कहना उचित रहेगा कि कई लोग जब हम वी शेप्ड रिकवरी हमने इकतीस अगस्त के बारे में के दिन जब जब पहले तिमाही के आंकड़े आए थे, जब हमने वही वी शेप्ड रिकवरी की बात करी थी तो एक्चुअली बहुत लोगों को उस समय काफ़ी उस समय काफ़ी डाउट थे उस समय, और अब जब आ गया है और इसमें काफ़ी हमें खुशी है कि ऐसा ऐसा हुआ है, तो अभी ये, ये ज़रूर प्रश्न कहा जाता है कि ये आपकी बेस इफेक्ट है या तो बेस इफेक्ट तो थोड़ा है ही उसमें, हाँ।
ऑब्वियसली बिल्कुल यकीन नहीं हुआ था, हाँ,
लेकिन ये भी आप ध्यान दें कि आगे साल में जो ग्यारह प्रतिशत है उसका काफ़ी भाग जो है इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेंडिंग से भी आएगा, क्योंकि जैसे मैं पहले भी बता रहा था सौ रुपये यदि आप कैपेक्स में डालते हैं तो ढाई गुना उसका आता है।
तो उसका ज़्यादा इम्पैक्ट ढाई गुना उसका असर पड़ा।
इस साल जीडीपी के अनुपात में हम ढाई प्रतिशत जो लागत है इंफ्रास्ट्रक्चर में कर रहे हैं, ढाई प्रतिशत जीडीपी के अनुपात उसको आप ढाई से मल्टीप्लाई कर दें तो आपका छः दशमलव दो दो पाँच प्रतिशत का आता है। तो करीब ग्यारह प्रतिशत का जो योगदान है उसमें से छः प्रतिशत, करीब पाँच से छः प्रतिशत सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर से आ सकता है, और बाकी आपकी मैन्युफैक्चरिंग जो अच्छी, जैसे पीएमआई है मैन्युफैक्चरिंग की पिछले कुछ महीनों में रिकॉर्ड लेवल्स पे आई थी आठ साल में, तो उससे भी योगदान आएगा। तो सिर्फ जो बेस इफेक्ट है वो कहना थोड़ा तो है, लेकिन उसके अलावा बाकी सेक्टर्स में जो ग्रोथ है और इंफ्रास्ट्रक्चर उनका भी योगदान है।
ऑब्वियसली।
अनमोल आशा, उनका सवाल है कि बजट 2021 का ऐलान करते हुए सरकार ने पब्लिक सेक्टर में अपनी उपस्थिति कम करने की बात कही और निजी क्षेत्रों में निवेश के मौके बढ़ाए जाएँगे। ऐसे में बजट ने क्या उन लोगों को निराश नहीं किया जो कि government जॉब का इंतज़ार कर रहे थे? तो अभी ये जॉब सिनेरियो है, उसको आप किस तरह से देख रहे हैं? क्या demand public sector, private sector के कैसे, क्योंकि आज वित्त मंत्री ने भी इस बात को कहा कि आपको इस पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना, बहुत सारे लोग इस पर निगाह लगाए हुए हैं।
देखिए, मैं तो आ, मैंने प्राइवेट सेक्टर में नौकरी की है, अभी सरकार में हूँ, और तो इसलिए दोनों जॉब्स में काफ़ी सेटिस्फैक्शन भी रहता है और उनके एडवांटेजेस भी हैं। तो मैं ये पहला चीज़ ये कहना चाहूँगा कि दोनों जॉब्स जो हैं अच्छे हैं, उनके अपने अपने पॉजिटिव्स हैं। तो ये इसको भी इसको जो दर्शक हैं वो हाँ दो, मौके दोनों जगह आते हैं।
और मौके दोनों जगह आने चाहिए।
जहाँ पे जहाँ पे भी हम मेहनत अच्छा करते हैं अच्छे इनसे, तो वहाँ पे मौके आते हैं दोनों जगह में। आ, दूसरी बात, यदि हम जो प्राइवेट सेक्टर और प्राइवेटाइजेशन की बात करें इसमें, आ, तो मैं एक उदाहरण दूंगा इसमें। एक्चुअली मान लीजिए एक पिता है, आ, पिता के दो बच्चे हैं, एक बच्चा जो है बिजनेस करने में बहुत उस्ताद है और दूसरा बच्चा जो है सेवा करने में बहुत अच्छा है। तो पिता क्या करेगा जब अपना जो पिता या फिर माँ जो भी अपना पैसा यदि देना चाहे आगे, तो वो कहेंगे कि जो बिजनेस अच्छा करता है उसको कहेंगे कि आप आप इन इस, इस धनराशि को लो, बिजनेस करो और उसका जो आपका जो प्रॉफिट बनता है उसका एक तिहाई हिस्सा जो है आप अपने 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 सिबलिंग को दे देना और वो उससे लेके सेवा करेगा।
बिल्कुल, इनको दे दीजिए जी, ठीक है।
तो अभी यदि आपने उल्टा कर दिया तो सही नहीं होगा, जो कि जो बिजनेस में उतना उस रुचि नहीं रखता उसको आपने यदि पैसे दे तो सही नहीं। तो ये जो आपके फैमिली जब हम देखते हैं तो निजी क्षेत्र और सार्वजनिक क्षेत्र ये आपके फैमिली के दो सिबलिंग्स हैं फैमिली के।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो इसीलिए, और ये ये जब कही जाती है फैमिली सिल्वर, तो इस तरह की जब हम देखते हैं तो निजी क्षेत्र भी फैमिली का एक भाग है और सिर्फ हम सार्वजनिक क्षेत्र को ही फैमिली कहें तो निजी क्षेत्र एक्चुअली उसमें आपत्ति जता सकता है।
हम्म। बिल्कुल।
और दूसरी बात जो सिल्वर की हम बात करते हैं, हमने पिछले साल के आर्थिक सर्वेक्षण में दिखलाया था कि जब भारत पेट्रोलियम की प्राइवेटाइजेशन का अनाउंसमेंट हुआ था और पहला चार्ट हमने इस, इस प्राइवेटाइजेशन एंड वेल्थ क्रिएशन वाले चैप्टर में दिखाया था कि बीपीसीएल और एचपीसीएल का स्टॉक प्राइस आप देखें तो अनाउंसमेंट तक दोनों साथ में चल रहे थे। उसके बाद बीपीसीएल का stock price just take off कर जाता है और करीब करीब पैंतीस हजार करोड़ की वृद्धि, पैंतीस हजार करोड़, आप ध्यान दीजिए इस आंकड़े को, पैंतीस हजार करोड़ की वृद्धि हुई थी वैल्यू में। तो इस परिवार में पैंतीस हजार करोड़ और जुड़े।
तो जो तांबा था इसके पहले प्राइवेट, वो जो अब जाके फिर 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 बना आपका चांदी।
हम्म हम्म अचानक वो।
तो इसीलिए फैमिली और सिल्वर जो हम बात करते हैं, फैमिली को निजी क्षेत्र और सार्वजनिक क्षेत्र को जोड़ के देखना चाहिए और प्राइवेटाइजेशन से आपका एक्चुअली वैल्यू बढ़ता है तो तब जाके वो चांदी बनता है। तो इसको हम ध्यान रखें।
आपने बिल्कुल सही, इसको नेगेटिव कॉनोटेशन नहीं देना चाहिए। और सबसे बड़ी बात है कि एग्रीकल्चर वो पूरा का पूरा प्राइवेट सेक्टर में है। तो अगर और as as a tax payer या फिर सरकार उसका ख्याल रखती है, आपको आप आप कृषि का लोन देते हैं, उनको हर तरह से मदद करती है, तो ऑब्वियसली जो दोनों स्टेक होल्डर हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
हाँ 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 एकदम
संजीव श्रीवास्तव, या अंतिम सवाल हम लेंगे। How is the budget 2021 will make the life easier for the middle man, not middle man, मैं इसको करेक्ट करता हूँ, मुझे लगता है मिडिल क्लास मैन, क्योंकि मिडिल मैन अभी तो आप जो देख रहे हैं उसके मिडिल क्लास को किस तरह से ये
मिडिल हाँ ये अच्छा सवाल है। देखिए, पहला यदि आप, मैं सब दर्शकों को कहना चाहता हूँ और मैं अपने अपने अनुभव से बताता हूँ कि किसी भी फैमिली की सबसे ज़्यादा उनकी जो उनमें उनके इकोनॉमिक कंडीशंस में जो है वृद्धि होती है जब किसी को एक अच्छा रोज़गार मिलता है। कि रोज़गार से जो पूरी फैमिली है उसमें कि हमारे पापा जब पहली बार पहली बार मतलब पूरे इसमें कुल में जो government जॉब में आए और उसके कारण हमें पढ़ा पाए जो कि हम जिसके हम आभारी रहते हैं।
हम्म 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 जॉब है, हम्म हम्म हम्म
तो ये हमने मैं, मैंने अनुभव से देखा है। तो मिडिल क्लास के लिए सबसे ज़्यादा जो अहम है वो नौकरी है, रोज़गार है।
हम्म हम्म हम्म
और ये बजट जो है रोज़गार के लिए के अवसरों पे बहुत ध्यान देता है, क्योंकि जैसे हम पहले भी बात कर रहे थे, जब आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर बनता है, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी बनती होती है, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी की लिंकेजेस आपके काफ़ी फॉरवर्ड और बैकवर्ड्स लिंकेजेस होते हैं, जैसे सीमेंट, स्टील और बाकी क्षेत्रों में। तो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी से रोज़गार संगठित क्षेत्र में और असंगठित क्षेत्र में काफ़ी बनते हैं और बाकी जो सप्लायर सेक्टर सेक्टर्स हैं, स्टील, सीमेंट वगैरह, वहाँ पे भी रोज़गार बनते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो मिडिल क्लास के लिए अहम है वो है रोज़गार। और ये रोज़गार सिर्फ एक साल के लिए नहीं, पूरे पूरे दशक में बढ़ाने के लिए इसमें काम किया गया है। और ये दूसरा आप देखें तो इतने सारे जो रिफॉर्म्स किए गए हैं, इन रिफॉर्म्स को मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को काफ़ी एक जोर देने के लिए किए गए हैं। लेबर रिफॉर्म्स हैं, एमएसएमई डेफिनेशनल चेंजेस हैं, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव्स जो हैं आपके, और ओपनिंग अप जो हुआ है सब मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में जब you know जब संगठित क्षेत्र में रोजगार बनेंगे तो मिडिल क्लास को है बहुत लाभ होगा। ये अंतिम उदाहरण ये मैं दूंगा कि यदि आप अमेरिका में देखें, जब ग्रेट डिप्रेशन हुआ था, ग्रेट डिप्रेशन के बाद जो न्यू डील आई थी प्रेसिडेंट रूजवेल्ट के अंदर, उन्होंने भी इसी तरह का स्ट्रैटेजी किया था जब पब्लिक कैपिटल एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ाया था काफ़ी सारा, और उससे जो मिडिल क्लास बनी थी यूएस में, वो ही बहुत दिन तक एक्चुअली उसके लिए काफ़ी फायदा, काफ़ी मिडिल क्लास बनी थी, जो कि लोग मिडिल क्लास में नहीं थे वो मिडिल क्लास में आए क्योंकि रोजगार बना। तो भारत का ये एक्चुअली मेरे अनुसार ये न्यू डील मोमेंट है।
जो कि जिससे कि काफ़ी मिडिल क्लास काफ़ी बनेगा, रोजगार बनेंगे और ये इसका जो प्रभाव है आ, आने वाले इसमें समय में देखा जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन जाने से पहले एक अंतिम सवाल अगर आप मुझे इजाज़त दें, 2025 तक भारत के economy की जो एक तरह से पूरा का पूरा पाई है, शेयर है, हम चाहते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग 25 परसेंट तक जाए, सर्विसेज का काफ़ी ज़्यादा उसमें 67 के आसपास हम लोग हैं शायद, correct me if I am wrong. 2025 तक आप इन तीनों ही जो सेक्टर्स हैं उनकी हिस्सेदारी क्या देख रहे हैं आगे जाते हुए?
Uh, मेरे अनुसार जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है उसमें काफ़ी वृद्धि आएगी। uh, ये एक तो आपका पाई बढ़ता जाएगा, पाई बढ़ता जाएगा, जीडीपी ग्रोथ जब बनेगी तब तो सर्विस सेक्टर का तो बढ़े बने बनेगा, लेकिन मेरे अनुसार मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की जो गति होगी वो मेरे अनुसार सर्विसेज के मुकाबले ज़्यादा होगी।
ओके।
तो इसलिए जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की जो कंट्रीब्यूशन है वो 2025 तक और ज़्यादा हो जाएगी। सर्विसेज की मेरे अनुसार एक्चुअली थोड़ी अनुपात में घटेगी, लेकिन ओवरऑल मैग्नीट्यूड में बढ़ती जाएगी, लेकिन जो प्रोपोर्शन है उसमें कम होगी, ये मेरा मेरा अनुमान है।
बहुत बहुत धन्यवाद के.वी. Subramanian जी। इस खास Talkathon में मुझे लगता है कि बहुत सारे जो दर्शकों ने इतनी दिलचस्पी दिखाई इस लाइव Talkathon में, उसमें, और आपने इतनी इंटरेस्टिंग तरीके से इतना सिंप्लीफाई, बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि आप कॉमन मैन इकोनॉमिस्ट की तरह बात करते हैं, लोगों को सरल भाषा में समझाते हैं और लोगों को बोरियत नहीं होती कम से कम आपको सुनते हुए। बहुत बहुत धन्यवाद वक्त निकालने के लिए। तो इस खास Talkathon में आज सिर्फ इतना ही, लेकिन ये पहला Talkathon था सीए साहब के साथ में, और मुझे उम्मीद है कि वित्त मंत्रालय और जो दूसरे और अभी मंत्रालय हैं, इस तरह की जो बातचीत है लाइव आपके साथ इंटरेक्शन हम लगातार करते रहेंगे। फिलहाल पूरी टीम को दीजिए इजाज़त, नमस्कार।